नमस्कार, मैं सुरंजना, आप देख रहे हैं ek news 24। लंदन के the Oval stadium में चल रहे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 444 रनों का लक्ष्य दिया है। आपको बता दें कि Virat Kohli और Ajinkya Rahane पर टीम की उम्मीदें कायम हैं। साथ ही भारत को जीत के लिए चाहिए 280 रन। आइए जानते हैं अब खबर विस्तार से। ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के चौथे दिन 270 रन साथ ही 8 विकेट के स्कोर पर अपनी दूसरी पारी घोषित की और भारत को 444 रन का लक्ष्य दिया है। जवाब में team india ने 3 विकेट गंवाकर एक रन बना लिए थे। टीम को जीत के लिए 280 रन चाहिए। स्टंप्स के समय Virat Kohli 44 और Ajinkya Rahane 20 रन बनाकर क्रीज पर थे। बहरहाल फाइनल के दौरान भारतीय क्रिकेट के बारे में दो बड़े मुद्दे उभर कर आए हैं। पहले दिन से ही सब ये कह रहे थे कि अश्विन को खिलाना चाहिए था। चौथे दिन कहीं ना कहीं अश्विन की कमी महसूस हो रही थी। पिच से रविंद्र जडेजा को टर्न मिल रहा था। अगर दोनों तरफ से स्पिन गेंदबाज होते तो शायद भारत को ज्यादा सफलता मिल सकती थी। नतीजा जो भी हो, लेकिन अश्विन को बाहर रखने के मामले पर चर्चा करनी चाहिए। अक्सर देखा जाता है ओवरसीज में अश्विन को ले जाते हैं लेकिन खिलाते नहीं हैं। ओवरसीज में उनके बारे में यह राय होती है कि वे विकेट टेकर नहीं हैं, लेकिन हमें सोचना होगा कि भारत के सबसे बड़े विकेट टेकर को फिलहाल किस वजह से बाहर करते हैं। क्या हम सोच सकते थे कि श्रीलंका कहीं खेल रही हो और वह मुरलीधरन के बिना खेले? ऐसा जहन में भी नहीं आता है। दूसरी यह बात है कि जब पहली पारी में भारत का टॉप ऑर्डर जिस तरह से ध्वस्त हुआ तो उसमें सब ने यह कहा कि यह सब आईपीएल की वजह से है। सवाल सही है लेकिन जवाब अलहदा है। आईपीएल को दोषी नहीं मान सकते। डब्ल्यूटीसी फाइनल में 10 साल पहले से आईपीएल खेला जा रहा है। उसके बाद से भारतीय क्रिकेट बहुत मजबूत हुआ है। टीम सबसे कंसिस्टेंट रही है, इसलिए ये नहीं कह सकते कि भारतीय क्रिकेट का नुकसान हुआ है। मेरे अनुसार सीधे तौर पर आईपीएल को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। हालांकि जैसा इस साल देखने को मिला कि आईपीएल देर से शुरू हुआ, इस वजह से भारतीय खिलाड़ी इंग्लैंड में केवल एक हफ्ते पहले ही जुट पाए। दूसरी ओर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी अप्रैल से ही इंग्लैंड में पहुंचकर तैयारी कर रहे थे। ऐसे में कुछ हद तक टाइट शेड्यूल और आईपीएल के देर से शुरू होने को भारत के प्रदर्शन में दिखने वाली कमी का दोषी ठहराया जा सकता है। वहीं आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ Virat Kohli ने 5000 इंटरनेशनल रन पूरे किए हैं। वे ऐसा करने वाले सचिन के बाद दूसरे खिलाड़ी हैं। एक बार फिर से आपको बता दें, भारतीय टीम को 10 साल में अपना पहला आईसीसी खिताब जीतने के लिए चार रन का पहाड़ जैसा रिकॉर्ड लक्ष्य हासिल करना होगा। ऑस्ट्रेलिया ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में शनिवार को अपनी दूसरी पारी 8 विकेट पर 270 रन बनाकर घोषित कर दी। इससे उसे कुल 443 रन की बढ़त मिली। इसका पीछा करते हुए टीम ने तीन विकेट पर एक रन बना लिए हैं। मैच के अंतिम दिन भारतीय टीम को 280 रन बनाने होंगे, जबकि उसके सात विकेट शेष हैं। भारतीय टीम अगर यह लक्ष्य हासिल कर लेती है तो नया विश्व रिकॉर्ड बना देगी। टेस्ट क्रिकेट में सबसे बड़ा लक्ष्य हासिल करने का रिकॉर्ड वेस्ट इंडीज के नाम है। उसने 2003 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही सात विकेट पर 418 रन बनाकर टेस्ट इतिहास का सबसे बड़ा लक्ष्य हासिल किया था। अभी तक सिर्फ चार बार ही 400 प्लस का लक्ष्य हासिल किया जा सका है। साथ ही आपको बता दें, अब दारोमदार पहली पारी में संकट मोचन बने Ajinkya Rahane के साथ ही Virat Kohli क्रीज पर हैं। यह दोनों चौथे विकेट के लिए इकहत्तर रन की अटूट साझेदारी करते हुए क्रीज पर डटे हुए हैं। कोहली 60 गेंद में 44 और रहाणे उनसठ गेंद में 20 रन बनाकर खेल रहे हैं। भारत ने तिरानवे रन पर अपने शीर्ष तीन विकेट गंवा दिए हैं। इसके बाद रहाणे और कोहली ने दिन में कोई झटका नहीं लगने दिया और स्कोर डेढ़ सौ के पार पहुंचाया है। अब देखना ये होगा कि इस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब किसके सिर सजेगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। ऐसे तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news 24 और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।